Hello friends, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Azad gk classes में। तो friends, अभी तक आपने कुछ नहीं पढ़ा है तो हमारे वीडियो को अभी भी टाइम है, अभी से 10 दिन टाइम है आपके पास। इस 10 दिन को आप सिर्फ उन क्वेश्चन को पढ़ने में समय दीजिए जिसमें आपको फ़ायदा हो, ठीक है, क्योंकि अब टाइम नहीं बचा एग्जाम के लिए। तो हम उसी के अनुसार टॉप 15 क्वेश्चन को इंग्लिश को लिए हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल है, ठीक है। तो चलिए हम लोग इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। Friends, इसमें पहला वर्ड है choose the one which best one which best express the same meaning of the given. Squander, ठीक है, ये जो स्क्वेंडर वर्ड है, ठीक है, इसका सेम वर्ड चुनना है, ठीक है, इसको सिनोनिम्स भी बोलते हैं। तो स्क्वेंडर मीन्स होता क्या है, इसका हिंदी में देखिएगा, स्क्वेंडर मीन्स होता है बर्बाद हो जाना, ठीक है, बर्बाद होना, लूटना, खोना, ठीक है। तो उसी के अनुसार इसका सही आंसर हो जाएगा वेस्ट होना, वेस्ट मीन्स भी बर्बाद होता है, ठीक है। Next, choose the one which is opposite in meaning of the given word. Zenith, इसका अपोजिट वर्ड, अपोजिट वर्ड को एंटोनिम्स भी बोला जाता है इंग्लिश में, ठीक है, तो इसको आप याद रखिएगा। तो जेनिथ का जो अपोजिट वर्ड हो जाएगा इसका आंसर डी हो जाएगा, ठीक है। Next, find the correctly spelled word, ठीक है, इसमें सही वर्ड को चुनना है friends, सही वर्ड कौन सा होगा इसमें, तो मैं आपको बता दूं इसका सही आंसर हो जाएगा, इसका आंसर डी हो जाएगा, ठीक है। बी ब्यूरोक्रेसी का स्पेलिंग क्या होता है, B U R E A U C R A C Y, ठीक है, ब्यूरोक्रेसी, ठीक है, इसका आंसर सी हो जाएगा। Next, find the correctly spelled word, इसमें सही स्पेलिंग वाले वर्ड को छांटना है, ठीक है। इसका आंसर देख लेते हैं हम लोग। मिलियनायर, इसको इसमें मिलियनायर कौन सा सही लिखा हुआ है, इसका आंसर बताइए आप। इसका आंसर कौन सा होगा, इसका आंसर फर्स्ट वाला है, ठीक है, M I double L I O N A I R E, ठीक है, millionaire. Next, choose the one which best express the meaning of the word. Sufficient के लिए सफिशिएंट से मिलता जुलता इसमें और कौन सा वर्ड है बता सकते हैं आप। सफिशिएंट मीन्स उसका हिंदी होता है पर्याप्त, ठीक है, पर्याप्त। जैसे कोई वर्ड हो, जैसे मेरे पास सफिशिएंट मनी है, मेरे पास पर्याप्त मनी है, तो उसके लिए यहाँ पे चार ऑप्शन में से कौन सा होगा सही, इसका सही आंसर हो जाएगा इनफ। इनफ मीन्स मीन्स होता है पर्याप्त, ठीक है। तो friends, b.ed entrance exam है, इसमें ज़्यादा टफ लेवल का क्वेश्चन नहीं आएगा, उसी के अकॉर्डिंग जिस तरह का क्वेश्चन आपका एग्जाम पूछा जाएगा उसी के अकॉर्डिंग इसमें वर्ड सभी क्वेश्चन को सेट किया गया, ठीक है।
Find the correctly spelled word. इसमें कौन हो जाएगा? सरप्राइज का। इसमें सही आंसर हो जाएगा S U R P R I S E, surprise. Next, find the opposite word of the given word. Famous. Famous का अपोजिट क्या होगा? फेमस मीन्स सभी को पता होगा, फेमस मीन्स होता है प्रसिद्ध, ठीक है, प्रसिद्ध होता है। इसका अपोजिट क्या हो जाएगा? इसका अपोजिट हो जाएगा worthless. Next, next, to be known for bad acts is called. जो बुरे काम करता है उसके लिए जो जाना जाता है उसको क्या कहते हैं? उसको फेमस कहते हैं या नोटोरियस या क्रिमिनल या टेररिस्ट। तो जो friends जो नहीं पढ़ा होगा वो ये समझ जाएगा जो बुरे काम करता है उसको क्रिमिनल बोला जाता है, लेकिन यहाँ पे क्रिमिनल नहीं होगा, ठीक है, इसका सही आंसर हो जाएगा नोटोरियस, ठीक है। Next, what is the meaning of throw cold water upon. इसका मीनिंग क्या होगा? थ्रो कोल्ड वाटर अपॉन। इसका सही आंसर हो जाएगा, इसका सही आंसर बताइए, calm down one's anger, put out the fire, discourage a plan, teach someone. इसको सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा डिस्करेज अ प्लान। Friends को हम लोग ऐसे भी याद रख सकते हैं, थ्रो कोल्ड वाटर अपॉन मतलब इसमें हो क्या कि ठंडा पानी को किसी चीज़ को फेंक रहा है, ठीक है। तो आप लोग सभी सुने होंगे कि कोई प्लान बनाता है, अगर उस पर पानी फेर देंगे तो प्लान क्या होगा? खराब हो जाएगा, मतलब खत्म हो जाएगा, तो डिस्करेज हो जाएगा, डिस्करेज अ प्लान, ठीक है। Next, choose the one which best express the meaning of the word hopeful. Hopeful means क्या होता है? आशा। होप मीन्स होता है आशा, ठीक है, तो उसी से रिलेटेड है। होपफुल का हो जाएगा, होपफुल का हो जाएगा एक्सपेक्ट, उम्मीद करना, ठीक है। Next, I dot dot lunch one hour ago. इसमें कौन सा होगा? Have had, had had, have या हैड, कौन सा होगा इसमें? तो इसका सही आंसर हो जाएगा friends had. I had lunch one hour ago, ठीक है। Next, the principal dot dot the peon to let the girl come in. तो इसका friends आंसर दिख रहा है, इसका सही आंसर हो जाएगा order. The principal order the peon to let the girl come in, ठीक है। Next, the mother was anxious dot dot the safety of her son. उसकी माँ चिंतित थी उस अपने बेटे को सेफ्टी को लेकर, ठीक है, तो इसका यहाँ पे हो जाएगा four. The mother was anxious for the safety of her son. Next, the four brothers are always quarrelling dot dot themselves. इसमें सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा एमंग हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे चार बरादर आपस में लड़ते हैं, अगर यहाँ पे दो बरादर होता है बिटवीन हो जाता है, ठीक है, दो से ज़्यादा जैसे ही जाएगा तो एमंग हो जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। Next, select the alternative which is closest to the meaning of the given idiom और फ्रेज। इसमें इडियम और फ्रेज भी है। To push somebody to the wall, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? To push somebody to the wall, तो इसका सही आंसर हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा टू नॉक हिम डाउन, ठीक है। तो friends यही वो क्वेश्चन थे टॉप पंद्रह क्वेश्चन। Friends अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि आज से लेकर आपके एग्जाम तक हर रोज़ एक वीडियो मिलेगा जो इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए। ये crash course स्पेशल आपके लिए, ठीक है। तो धन्यवाद।